Hello friends, welcome to Crystal Brains YouTube channel. Last video में हमने कवर किया था सिकंदर का भारत में आगमन कैसे हुआ और उसके आने के बाद उसने किसके साथ युद्ध लड़ा और उसका वापस लौटना किस प्रकार से रहा। इन सभी चीज़ों को हमने कवर किया था। और इससे पहले वाले वीडियो में हमने ये भी कवर किया था कि जो मगध साम्राज्य के अंतर्गत हर्यक वंश कैसे आए, हर्यक वंश में कौन कौन जो है शासक हुए और जो है उसके बाद शिशुनाग वंश का आगमन होता है। इस तरह से और कई भी जो है वंश आए, जैसे उसमें से एक धनानंद आता है नंद वंश के अंतर्गत। तो इन सभी चीज़ों को हमने पिछले वीडियो में कवर किया है। अब इस वीडियो में हम देखेंगे कि मौर्य वंश का उदय कैसे होता है। तो चूँकि जब सिकंदर जो है वो भारत पे आक्रमण किया तो उस समय पोरस जो है वहाँ पे शासन कर रहा था और पोरस ने उसे कड़ी जो है टक्कर दी। हालांकि पोरस उससे हार गया, किंतु सिकंदर उससे प्रसन्न होकर के उसने पोरस को सारे विजित प्रदेश जो है वापस लौटा दिए। और इस तरह से जो है कहानी आगे बढ़ती है और चंद्रगुप्त ये जो सिकंदर था उसने ठान ली कि अब हमें भारत उपमहाद्वीप पे अटैक करना है, जो कि उस समय जो है मगध पे धनानंद का जो है शासन चल रहा था। लेकिन कुछ अफवाहें जो है आई सामने कि धनानंद बहुत ही शक्तिशाली शासक है। और दूसरी बात जो है कि जो सिकंदर की जो सेना थी वो पूरी तरह से घायल हो चुकी थी और थक चुकी थी और उन्हें होम सिकनेस हो रही थी, मतलब कि उसे उन लोगों को घर की याद आ रही थी। तो इस तरह से कहीं ना कहीं वो भी जो है डीमोटिवेटेड थे, डिस्करेज्ड थे। तो जब सिकंदर जो है आगे अग्रसर होता है नॉर्थ की ओर, तो उसकी सेना ने व्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से जो है सिकंदर को वापस लौटना पड़ता है। और इस तरह से सिकंदर का आक्रमण का भय जो है टल जाता है भारत से। लेकिन धनानंद को पहले ही जो है चाणक्य ने या कौटिल्य ने, जिसे विष्णुगुप्त भी कहते हैं, ऑलरेडी टारगेट कर चुके थे कि इसे हराना है, क्योंकि धनानंद एक बहुत ही क्रूर शासक था और एक अनसोशल शासक था। तो इसे भी हरा जो है वहाँ से डिथ्रोन करना बहुत ही इम्पोर्टेंट था। तो इसने चंद्रगुप्त मौर्य को एज ए शिष्य जो है उसने ट्रेंड किया और महज 23 वर्ष की उम्र में चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को अपनी सेना के माध्यम से पराजित किया और 322 BC में वो गद्दी पे बैठा। तो हम इन्हीं चीज़ों को आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो चलिए आते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे कि जो मौर्य वंश है, मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की और ये जो है चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 BC में हुआ था और ये गद्दी पे महज 322 BC में, means only 23 years. At the age of 23 years only he became the emperor of India. 23 साल की उम्र में ही मात्र वो भारत का सम्राट बन जाता है। और इसने जैन धर्म की दीक्षा ली। ये जैन धर्म को का फॉलोअर्स था और जैन धर्म की दीक्षा इसने जैनी गुरु भद्रबाहु से इसने जैन धर्म की दीक्षा ली, ठीक है। क्योंकि उस समय जो है जब अकाल पड़ता है, जब तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में, तो जैन धर्म जो है दो भागों में बढ़ जाता है, एक दिगंबर और एक श्वेतांबर। जो है एक श्वेतांबर में बढ़ जाता है, एक दिगंबर में बढ़ जाता है। तो जो दिगंबर संप्रदाय के जो लोग हैं वो दक्षिण की ओर चले जाते हैं। 300 के लगभग में जो है अकाल यहाँ पे आता है, ठीक है ना। तो जो दिगंबर संप्रदाय के जो लोग थे वे दक्षिण में चले जाते हैं अकाल होने के कारण, और श्वेतांबर जो है वहीं पे जो है स्टे करते हैं, नॉर्थ में ही वे स्टे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो दिगंबर के जो मतलब उनके जो मतलब जो गुरु थे वे थे भद्रबाहु। भद्रबाहु इन्होंने कल्पसूत्र की भी रचना की थी, ठीक है। और जो वहाँ उत्तर की ओर ही सिर्फ स्थिर रहे, वहीं पे रह गए, नहीं हमें यहीं रहना है, उन्हें कहा गया, उनके गुरु का नाम था स्थूलभद्र। तो स्थूलभद्र जो है वे वहीं पे स्टे करते हैं नॉर्थ में ही, और दक्षिण की ओर चले जाते हैं भद्रबाहु। जब 10-12 साल का एक्चुअली वो अकाल था, 12 साल के बाद जब वो ये वापस लौटते हैं तो इन दोनों के बीच जो है मतभेद हो जाता है कुछ सिद्धांतों को लेकर के। तो इन्हीं में से ये जो भद्रबाहु थे, भद्रबाहु से इन्होंने जैन धर्म की दीक्षा ली थी और इस तरह से वे एक जैनी थे। और देखा जाए तो जब चंद्रगुप्त मौर्य का जो अंतिम समय है वो श्रवण बेलगोला में जो है इसने संलेखना विधि से इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना जो है प्राण को त्यागा। ये हम आगे पढ़ेंगे, फिलहाल अभी हम देखते हैं कि आगे फिर क्या होता है। चंद्रगुप्त मौर्य को अगर इसके जो है नाम को लेकर के जो है चर्चाएं होती हैं, कई ग्रंथों में अलग अलग नाम इसके देखने को मिलते हैं। तो जस्टिन जो है एक मौर्यकालीन जो है एक फिलोसफर था, इसने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोट्स अपनी भाषा में वहाँ जो है इसने सेंड्रोकोट्स कहा।
जब सेंड्रोकोट्स नाम देखा गया तो लोगों को एक मतलब असमंजस की स्थिति लोगों में पैदा हुई कि ये कौन है। तो इसी सेंड्रोकोट्स को विलियम जोन्स ने जो है चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में, William Jones recognised Sandrocottus as Chandragupta Maurya. तो इसने चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में उसे क्या किया, रिकॉग्नाइज किया, उसे पहचान की, बोला कि नहीं सैंड्रोकोट्स ही कौन है, चंद्रगुप्त मौर्य है। तो हम यहाँ पे हमें ये याद रखना है कि सैंड्रोकोट्स किसने कहा था, तो जस्टिन ने, और पहचान किसने की थी, तो विलियम जोन्स ने, ठीक है। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य का एक जो है थोड़ा नीचा छवि भी देखने को मिलता है। इसे नीच जाति का कहा जाता है या वृषल इसे कहा गया है। तो ये वृषल जो है मुद्रा राक्षस जो पुस्तक है, मुद्रा राक्षस ये विशाख दत्त की पुस्तक है। विशाख दत्त ने इस पुस्तक को लिखी है और विशाख दत्त इसे चंद्रगुप्त मौर्य को जो है एक निम्न कुल का मानते हैं और उसने अपनी पुस्तक में चंद्रगुप्त मौर्य को एक निम्न कुल का व्यक्ति बताया है, ठीक है। जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उसके एक जो है सबसे जो महत्वपूर्ण गुरु थे, मैं जैसा कि मैंने बताया चंद्रगुप्त मौर्य शिष्य था चाणक्य का। चाणक्य को और भी अन्य नाम से जानते हैं जैसे विष्णुगुप्त और कौटिल्य। चाणक्य ने एक पुस्तक लिखी है, ये बहुत ही फेमस पुस्तक है, अर्थशास्त्र। लेकिन अर्थशास्त्र में कन्फ्यूजन है लोगों को कि जब एग्ज़ाम में जब ये प्रश्न आता है तो लोग पूछता है कि अर्थशास्त्र का संबंध किससे है, तो लोग इकोनॉमी जो है मार देते हैं इसके नाम के आधार पे। तो अर्थशास्त्र का संबंध जो है इकोनॉमी से बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। इसका जो संबंध है वो राजनीति शास्त्र से, पॉलिटिक्स से है, ठीक है। अर्थशास्त्र का संबंध इकोनॉमी से इसका संबंध बिल्कुल भी नहीं है। अर्थशास्त्र का संबंध अर्थव्यवस्था से बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, आप याद रखिएगा। अब जब इसने धनानंद को हराया, जब ये शासन कर रहा था, तो मैंने बताया था कि धनानंद के समय में जो है सिकंदर जो है ये वापस लौट गया था बिना युद्ध किए। लेकिन युद्ध वापस लौटने के क्रम में इसने अपने दो सेनापति सेल्यूकस और नियार्कस को इसने अपने विजित प्रदेश जो है दे दिए और कहा कि तुम जो है इसकी अब जो है इसके अंडर अब ये तुम्हारा है, अब तुम इस पर शासन कर सकते हो। तो उसी में जो सेल्यूकस निकेटर था वो शासन कर रहा था, लेकिन सेल्यूकस निकेटर ने 305 BC में इसने सोचा कि जो है अपना साम्राज्य विस्तार करे और इसने भारत पर जो है क्या किया, आक्रमण किया। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य एक महान शासक था, उसने इसे पराजित किया और पराजित करने के बाद जो है इसने सेल्यूकस निकेटर के साथ अपना वैवाहिक, सेल्यूकस निकेटर की जो बेटी थी जिसका नाम था कार्नेलिया, कर्नेलिया का जो है, कर्नेलिया के साथ वैवाहिक संबंध जो है स्थापित किए। और इसी बीच में जो है वैवाहिक संबंध स्थापित हो जाने के बाद काबुल, कंधार, हेरात और मकरान, इन चार प्रदेश को जो है सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य को देना पड़ा। ठीक है, तो यहाँ पे इसके बाद क्या होता है कि जब वैवाहिक संबंध स्थापित हो जाते हैं तो उसने सेल्यूकस निकेटर ने एक राजदूत को, एक अपने राजदूत मेगास्थनीज को जो है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजता है। और इसी मेगास्थनीज ने एक पुस्तक जिसके नाम था इंडिका, इसकी रचना की थी। 298 BC में श्रवण बेलगोला में, श्रवण बेलगोला जो कि ये है कर्नाटका में, ये कर्नाटका में है श्रवण बेलगोला। और श्रवण बेलगोला में ये पहुंचता है चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय में, और संलेखन विधि से इसने अपनी जो है प्राण को त्यागा। संलेखन विधि बेसिकली ये होता है कि अपने शरीर को प्रताड़ित करना, अपने शरीर पर कष्ट देना, जैसा कि भोजन न करना, इस तरह की कई चीज़ें हैं। एक प्रॉपर कल्चर है जैन धर्म में और लोग इसे अभी भी करते हैं। तो संलेखना विधि से इसने अपना प्राण त्यागा और इस तरह से चंद्रगुप्त मौर्य जो है का जो है अंत होता है। और चंद्रगुप्त मौर्य के मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत चंद्रगुप्त मौर्य को हमने स्टडी किया। कुछ और फैक्ट्स थे जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य में और सेल्यूकस निकेटर में जो युद्ध हुआ है, अभी जैसा कि मैंने बताया, युद्ध के बाद जो है जो वैवाहिक संबंध स्थापित हुए, ये युद्ध की जो सर्वप्रथम जो जानकारी है उसने एपियानस ने दिया। एपियानस एक राजदूत था, है ना, सेल्यूकस निकेटर का। तो एपियानस ने अपनी पुस्तक में इसने जानकारी दी है कि ऐसा युद्ध हुआ सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच। और प्लूटार्क ने कहा कि जब युद्ध के बाद जब सेल्यूकस निकेटर पराजित होता है तो वैवाहिक संबंध स्थापित हुए। उसके बाद जो है सेल्यूकस निकेटर के डिमांड पर जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने 500 हाथी उसे उपहार दिए, क्योंकि मगध साम्राज्य में जो जंगल थे, जंगल में हाथियों का काफ़ी जो है अच्छा वहाँ पे नस्ल पाई जाती थी। तो ये बात जो है प्लूटार्क ने कही कि 500 हाथी जो है उपहार दिया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, किसको, सेल्यूकस निकेटर को। तो ये दो चीज़, दो अन्य फैक्ट्स थे, इसे हमने कवर किया।
और इस तरह से chandragupta maurya को हमने पूरा स्टडी किया। नेक्स्ट वीडियो में हम बिंदुसार, जो कि chandragupta maurya का सुपुत्र था, इसे हम पढ़ेंगे और इसी तरह से क्रमवार चलता रहेगा। बिंदुसार के बाद हम अशोक को पढ़ेंगे और मौर्य साम्राज्य को क्या करेंगे, फिनिश करेंगे। So thank you for watching this video. If you think this video is informative to you, kindly share to your friends so that they can also learn some things. Thank you.